राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ अर्थात rss के बारे में जानने की इच्छा समाज के हर वर्ग में देखी जाती है। भारतीय समाज में राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ की स्वीकार्यता निरंतर बढ़ रही है, मगर फिर भी बहुत से लोगों के मन में संघ को लेकर बहुत उत्सुकता रहती है। संघ के वरिष्ठ प्रचारक और अखिल भारतीय सह प्रचार प्रमुख श्री narendra thakur जी द्वारा संपादित पुस्तक राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ का दृष्टिकोण पढ़ने से संघ के बारे में विस्तृत जानकारी प्राप्त होती है। इस छोटी सी पुस्तक ने गागर में सागर भरने का काम किया है, जिसमें ऐसे सभी विषयों को शामिल किया गया है जिन्हें समाज के लोग जानना चाहते हैं। संघ का उद्देश्य, संघ का लक्ष्य, संघ और राजनीति, भाजपा के साथ संघ का रिश्ता। क्या संघ केवल हिंदुओं का संगठन है? क्या मुस्लिम और ईसाई को भी संघ में प्रवेश मिलता है? छुआछूत और सामाजिक विसंगतियों को लेकर संघ का दृष्टिकोण क्या है? संघ में महिलाओं को प्रवेश मिलता है? क्या संघ में आने के लिए गणवेश जरूरी है? शाखाओं की संघ में क्या भूमिका है? हिंदू राष्ट्र की अवधारणा और वैश्वीकरण के युग में संघ का स्वदेशी मंत्र कितना सार्थक है? इस तरह के अनेक प्रश्नों के उत्तर इस पुस्तक के अध्ययन से प्राप्त होते हैं। इस पुस्तक के संघ और महात्मा गांधी अध्याय में अनेक महत्वपूर्ण जानकारियां हैं। उदाहरण के लिए इसमें बताया गया है कि जमनालाल बजाज उन्हें वर्धा के संघ के शिविर में लेकर गए थे। संघ के संस्थापक डॉक्टर हेडगेवार जी उस समय जीवित थे। शिविर में स्वयंसेवकों के कड़े अनुशासन, सादगी और सेवा भाव देखकर गांधी जी अत्यंत प्रभावित हुए थे। संघ की परंपरा में महिलाओं को लेकर किसी भी तरह का भेदभाव नहीं है। संघ में महिलाओं को पूर्ण सम्मान और गरिमा के साथ स्थान प्रदान किया जाता है। महिलाओं के प्रति किसी भी तरह के भेदभाव को संघ स्वीकार नहीं करता। महिलाओं की सुरक्षा, सशक्तिकरण, संरक्षण, समान अवसर और नारी गरिमा को बनाए रखने के लिए संघ हमेशा आगे बढ़कर कार्य करता है। समाज के निर्माण में महिलाओं की अग्रणी भूमिका का संघ आह्वान करता है। इस पुस्तक में नारी गरिमा के बारे में संघ के विचार स्पष्टता के साथ दिखाई देते हैं। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ का दृष्टिकोण में अनेक महत्वपूर्ण प्रसंगों को शामिल किया गया है। मुस्लिमों के बारे में संघ की क्या धारणा है, इस संबंध में 30 जनवरी 1971 को कोलकाता के वरिष्ठ पत्रकार डॉक्टर सैफुद्दीन जिलानी द्वारा लिया गया पूजनीय श्री गुरु जी के एक साक्षात्कार को शामिल किया गया है। इस साक्षात्कार में पूजनीय श्री गुरु जी ने सभी प्रश्नों का बेबाकी के साथ उत्तर दिया।
आज भी इस साक्षात्कार के सभी उत्तर बेहद सामयिक हैं। ईसाइयत के बारे में संघ का दृष्टिकोण क्या है? ईस्ट इंडिया कंपनी से लेकर मिशनरी गतिविधियों तक सभी प्रसंगों का इस पुस्तक में उल्लेख है। धर्मांतरण, ईसाइयत और राष्ट्रीय एकता, विदेशी मिशनरियों की चाल, हरिजन ईसाई, ईसाइयत और पंथ निरपेक्षता जैसे विषयों पर महत्वपूर्ण जानकारी का समावेश इस पुस्तक में स्पष्ट दिखाई देता है। भारतीय ईसाइयों, चर्च की भूमिका, मूर्ति पूजा, धर्मांतरण कर चुके ईसाइयों की घर वापसी और देश के पूर्वोत्तर के इलाकों में रहने वाले जनजातीय ईसाइयों के बारे में संघ के दृष्टिकोण को प्रश्न उत्तर की शैली में इस पुस्तक में शामिल किया गया है। अनेक ऐसे प्रश्न हैं जिनके उत्तर से समाज के लोगों को संघ की व्यापक सोच एवं समग्र दृष्टिकोण को समझने में आसानी होती है। विचार विनिमय प्रकाशन द्वारा प्रकाशित इस छोटी सी पुस्तक के बहत्तर पृष्ठों में अनेक जानकारियों का समावेश है। पुस्तक का मूल्य मात्र तीस रुपये है। संघ को समझने और उनकी गतिविधियों के बारे में जानने के लिए यह पुस्तक सभी संशयों को दूर करती है। एक बार सभी को इस पुस्तक को पढ़ना चाहिए।